दोस्तों, जैसे कि पिछले कुछ लेसन्स के अंदर हम लोगों ने फ़ोटोशॉप में Adjustment Panel को स्टडी किया। Adjustment Panel के थ्रू हमने किसी भी इमेज की लाइट और कलर को चेंज करना और उसके साथ प्ले करना सीखा। दोस्तों, इस लेसन में भी हम Adjustment Panel की ही कुछ ऑप्शंस को स्टडी करेंगे। इन ऑप्शंस में हम इस लेसन में देखने लगे हैं Exposure को, Vibrance को और Photo Filter को। दोस्तों, ये तीनों ऑप्शंस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं Adjustment Panel के अंदर किसी भी इमेज की लाइट या कलर को चेंज करने के लिए या उसके साथ प्ले करने के लिए। तो चलें चलते हैं फ़ोटोशॉप की तरफ और स्टडी करते हैं Exposure, Vibrance and Photo Filter. दोस्तों, हम सबसे पहले जिस चीज़ को स्टडी करने लगे हैं वो है Exposure. मैं सबसे पहले ये वाला जो इमेज है, जो रेलवे स्टेशन का इमेज है, इसको मैं ओपन करूंगा फ़ोटोशॉप में। उसके बाद मैं बैकग्राउंड लेयर को डेफिनेटली कन्वर्ट करूंगा लेयर ज़ीरो में। अगर हम इमेज में एडजस्टमेंट्स में जाएं तो यहाँ पे हमारे पास Exposure की ऑप्शन मौजूद है। इसी तरह से यही डायलॉग बॉक्स हम यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर्स में आके इस तरह से भी ओपन कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं करने ये लगा हूँ कि मैं इस इमेज का Exposure बढ़ाने लगा हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि दोस्तों, Exposure की ये जो ऑप्शन है ये बिल्कुल उसी तरह काम करती है जिस तरह से हमने पहले ब्राइटनेस वाली ऑप्शन को स्टडी किया था। फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये जो ऑप्शन Exposure वाली, ये कुछ टोन्स के अकॉर्डिंगली डिफरेंटली काम करती है और हर टोन को उसके मेरिट के ऊपर डिफरेंट तरीके से एक्सपोज करती है। बेसिकली काम ये भी वही कर रही है जो कि ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट के थ्रू हमने किया था। तो ये देखें, हमारा ये जो विजुअल था ये पहले कदरे डार्क था और इसके अंदर हमें नज़र भी नहीं आ रहा था कि डिटेल्स इसकी क्या हैं। जैसे ही हमने इसकी Exposure बढ़ाया है तो हमें इसकी जो डिटेल्स हैं वो दिखने लगी हैं। अगर इस लेयर को मैं ऑफ करूं तो ये देखें, आप देख सकते हैं कि ये किस कदर डार्क लेयर थी, किस कदर डार्क विजुअल था, और सिर्फ छोटा सा काम करके हमने Exposure बढ़ा के इस विजुअल की जो ब्राइटनेस है उसको बड़े वेल मैनेज तरीके से हमने बढ़ा लिया है। और आप देख सकते हैं कि इस इमेज की जो डिफरेंट टोन्स हैं वो भी डिस्टर्ब नहीं हुई, ना ही ये इमेज बिल्कुल ज़्यादा ओवर ब्राइट या चौकी फील हो रहा है आपको। तो दोस्तों, ये है आपके पास Exposure की ऑप्शन जिसको आप बड़े आराम से किसी भी इमेज के लिए या किसी भी विजुअल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, अब मैं इस वाली विजुअल को बंद करूंगा और दूसरा विजुअल मैं यहाँ पे लेके आता हूँ।
दोस्तों, ये एक बहुत ही खूबसूरत माउंटेन रेंज का विजुअल आपके सामने है। मैं उसी तरह से बैकग्राउंड लेयर को ख़त्म करूँगा और यहाँ से इमेज पैनल से अगर हम एडजस्टमेंट्स में आएँ तो यहाँ पे Exposure के नीचे हमारे पास Vibrance की ऑप्शन मौजूद है। इसी तरह से अगर हम यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर्स में से आ जाएं तो यहाँ पे भी Exposure के बिल्कुल नीचे हमारे पास Vibrance की ऑप्शन मौजूद है। जिस तरह से मैंने आपको पहले Exposure के बारे में बताया, इसी तरह से मैं आपको बताता चलूं कि ये जो Vibrance वाला जो हमारी ऑप्शन है और ये जो प्रॉपर्टी है, ये भी तकरीबन तकरीबन उसी तरह से काम करती है जैसे कि सैचुरेशन काम करती है। आप देख सकते हैं कि इसके डायलॉग बॉक्स में हमारे पास Vibrance के साथ साथ सैचुरेशन भी मौजूद है। लेकिन दोस्तों, Vibrance और सैचुरेशन में थोड़ा सा फ़र्क ये है कि सैचुरेशन ओवरऑल तमाम विजुअल को हाईली सैचुरेट करती है, जबकि ये जो Vibrance की हमारे पास ऑप्शन है ये उन एरियाज को तकरीबन छोड़ देती है जो कि ऑलरेडी हाईली सैचुरेटेड होते हैं, और किसी भी विजुअल में वो एरियाज जो कि लो सैचुरेटेड होते हैं सिर्फ उनकी सैचुरेशन जो है उसको ये बढ़ाती है। जिस तरह से ये अगर मैं 100% Vibrance कर दूं तो ये आप देख सकते हैं कि सिर्फ उन एरियाज पे फ़र्क पड़ा ज़्यादा जिनकी सैचुरेशन पहले कम थी। इसी तरह अगर इसको मैं नीचे लेके जाऊं ज़ीरो की तरफ तो ये देखें नेगेटिव में जाके ये ऑलमोस्ट ब्लैक एंड वाइट की तरफ जा चुकी है, लेकिन ज़्यादा फ़र्क जो है वो उन्हीं एरिया से पड़ा जो कि पहले से लो सैचुरेटेड थे। इसके बरक्स अगर सैचुरेशन को बढ़ाएं तो ये देखें, आप देख सकते हैं कि पूरे विजुअल के ऊपर हर जगह पे जहाँ पे भी आपको कोई भी टोन या कोई भी मिड टोन्स हाईलाइट्स नज़र आ रहे हैं, तमाम एरियाज हाईली सैचुरेटेड हो गए। और इसी तरह से अगर आप सैचुरेशन को बिल्कुल माइनस हंड्रेड पे ले जाएं तो ये ऑल टुगेदर बिल्कुल ब्लैक एंड वाइट इमेज दे देता है, जबकि Vibrance के केस में मैं आपको ये दिखा चुका हूँ कि ऐसा नहीं है। तो लिहाजा अगर आपको किसी भी विजुअल में सिर्फ लो सैचुरेटेड एरियाज़ को हाई सैचुरेटेड करना हो और बाकी एरियाज़ को उसी तरह से छोड़ देना हो तो आप हमेशा जाएंगे Vibrance की ऑप्शन के साथ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी और ये बहुत ही सिंपल सी बात है, इसमें बिल्कुल भी कोई मुश्किल वाली चीज़ नहीं है। अच्छा दोस्तों, अब हम तीसरी इंटरेस्टिंग ऑप्शन की तरफ चलते हैं जो कि है Photo Filter. ये देखें, एक बहुत ही खूबसूरत सा ये विजुअल है, लैंडस्केप है, जिसमें क्लाउड्स भी हैं, माउंटेन्स भी हैं, थोड़ा सा ट्रीज वाला एरिया भी है और पानी भी है। इमेज में जाके एडजस्टमेंट में हमारे पास यहाँ पे Photo Filter की ये एक ऑप्शन मौजूद है। ये देखें, डायलॉग बॉक्स ओपन हो चुका है Photo Filter का, लेकिन मैं इसको यहाँ से चेंज नहीं करूँगा, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। यहाँ से मैं इसको करूँगा कैंसिल और यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर्स में से आके यहाँ से ये Photo Filter की मैंने एडजस्टमेंट लेयर ऐड कर ली हमारी जो पहले विजुअल की लेयर थी उसके ऊपर। अच्छा, अब ये Photo Filter दोस्तों एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़े की चीज़ है। दोस्तों इस तरह के बहुत सारे विजुअल्स आप इंटरनेट पे, टीवी पे और फिल्म्स के अंदर देखते हैं जिनके अंदर कोई ख़ास कलर जो है वो ओवर रेटेड होता है, लेकिन वो विजुअल्स बहुत खूबसूरत लग रहे होते हैं। इस चीज़ को हम as a special effect use करते हैं। यहाँ पे भी हम इस विजुअल के ऊपर एज स्पेशल इफेक्ट्स कुछ Photo Filters अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों एक तो यहाँ पे ये देखें, ये मैंने अगर यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे डिफरेंट Photo Filters आपको नज़र आ रहे हैं। जैसे लिखा हुआ है वार्मिंग फिल्टर, डिफरेंट वैल्यूज़ दी हुई हैं, कूलिंग फिल्टर्स हैं दो तीन किस्म के, फिर red, orange, yellow, green and so on, ये लॉन्ग लिस्ट है डिफरेंट कलर्स की। बेसिकली दोस्तों होगा क्या, अगर मैं यहाँ पे रेड पे आके क्लिक करूँ और यहाँ से इसकी डेंसिटी थोड़ी सी बढ़ाऊँ तो ये आप देख सकते हैं कि रेड कलर जो है वो इस पिक्चर के ऊपर एक बहुत ही खूबसूरत तरीके से ओवर पार हो रहा है, लेकिन बुरा नहीं लग रहा और ना ही इस पिक्चर की जो एक्चुअल खूबसूरती है या जो इसके एक्चुअल कलर्स हैं उनको डिस्टर्ब कर रहा है। इसी तरह से अगर मैं ये वार्मिंग फिल्टर ऐड करूं तो ये देखें इसकी डेंसिटी अगर मैं यहाँ से बढ़ाऊं तो ये देखें आपके सामने है कि जो वार्मथ एक आ रही है पिक्चर के अंदर वो बहुत ही खूबसूरत लग रही है। इसी तरह से आप ऑरेंज यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से आप येलो ऐड कर सकते हैं, ये देखें, या हाई डेंसिटी पे मैं इसलिए लेके जा रहा हूँ ताकि आपको मैं समझा सकूँ, दिखा सकूँ। यहाँ पे आप डेंसिटी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चेंज कर सकते हैं, जिस तरह से भी आपको विजुअल को रखना हो, जिस तरह से आपको वो खूबसूरत लगे, आप उतनी ही डेंसिटी इसकी यूज़ कीजिएगा। ये देखें ब्लू के मदद से ये कितना कूल और कितना खूबसूरत विजुअल बन गया है। अच्छा, यहाँ पे कलर पैनल में जाके आपको ये ख़ास कलर अपनी मर्ज़ी से भी चूज़ कर सकते हैं, कलर पैनल में से कहीं से भी, ठीक है, और वो कलर आपको यहाँ पे ऐड होता हुआ दिखाई देगा। अगर ये फ़िल्टर की ऑप्शन में दोबारा वापस जाके हम यहाँ पे वार्मथ को ऐड करते हैं और अब हम ये करते हैं कि जो एक्स्ट्रा लेयर हमने Photo Filter वाली ऐड की है इसको ऑफ करके देखते हैं तो ये देखें ये हमारा एक्चुअल विजुअल है, जबकि जब हम Photo Filter ऐड करते हैं तो वो इस तरह का हो जाता है। तो ये दोस्तों बहुत ही खूबसूरत से कूल किस्म के ये आपके पास Photo Filter के अंदर कुछ इफ़ेक्ट्स मौजूद हैं जिनको आप अपनी पिक्चर्स को खूबसूरत बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों आप लोगों ने इस लेसन में और पिछले कुछ लेसन्स में फ़ोटो Adjustment Panel के बारे में काफ़ी सारी ऑप्शंस को लर्न किया है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को इन ऑप्शंस की समझ आ गई होगी और अब आप लोग डिफरेंट विजुअल्स के ऊपर इन ऑप्शंस की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे ताकि आप अपने विजुअल्स को अपने डिज़ाइंस के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा खूबसूरत बना सकें और फ़ोटो एडिटिंग में भी इन टूल्स की मदद से बहुत अच्छा काम कर सकें।